दोस्तों नमस्कार, एन सी ई आर टी गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली चार दशमलव चार के प्रश्न संख्या दो को देखने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। तो आइए प्रश्न संख्या दो क्या है देख लेते हैं। प्रश्न संख्या दो है, निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरणों में के का ऐसा मान ज्ञात कीजिए कि उनके दो बराबर मूल हो। और यहाँ पे द्विघात समीकरण दिया गया है। दोस्तों हमें दो मूल का बराबर रहता है जब हमारा d बराबर जीरो होता है, ठीक है। ये हमने पिछले वीडियो में आपको बता चुके हैं और आपने वो वाले वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो हमारे एम डब्ल्यू के प्ले लिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। और उसमें मैं, मैंने ये भी बताया था कि डी क्या होता है, ठीक है। और तो चलिए आप प्रश्न संख्या पहला जो है इसे लिख के हल कर लेते हैं। लिखेंगे सॉल्व। देखिए d बराबर d का मान कब निकलता है, जब ए बी सी हमें मालूम रहता है। तो आइए ए बी सी इसमें से निकाल लेते हैं और d बराबर जीरो कर देते हैं, तभी तो हमारा दो बराबर मूल होंगे, ठीक है। तो लिखते हैं a बराबर यहाँ क्या हो जाएगा टू, b बराबर क्या हो जाएगा k और c बराबर हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो अब हमारा d बराबर फार्मूला क्या होता है, d बराबर d बराबर क्या होता है b square minus four A C, ठीक है। तो d बराबर क्या बराबर जीरो कर देंगे इसका, तभी तो हमारा दो बराबर मूल होगा, ठीक है। तो बराबर यहाँ पे बराबर नहीं लिखेंगे और, ठीक है। तो b का मान कितना है, b का मान k है, तो k का स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर इंटू ए का मान कितना है टू है, टू इंटू सी का मान थ्री है, बराबर जीरो, ठीक है। और k का स्क्वायर करेंगे तो k, k का k स्क्वायर हो जाएगा माइनस चार दूना आठ या चौबीस हो जाएगा बराबर जीरो, ठीक है। और हम इस चौबीस को उस साइड ले जाएंगे बराबर के उस साइड, तो के स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ये प्लस माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा चौबीस, प्लस हम लिखते नहीं इसलिए डायरेक्ट प्लस चौबीस लिख देंगे। और के स्क्वायर है, स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट आ जाएगा, तो के का स्क्वायर हटा देते हैं तो इधर रूट लिख देते हैं चौबीस, ठीक है। और हमारा प्लस माइनस होगा क्योंकि ये द्विघात समीकरण है, ठीक है, तो इसमें प्लस माइनस दोनों लिखा जाता है। तो के बराबर और क्या लिख सकते हैं हम, के को आप चौबीस का खंडन कर लेंगे, चौबीस का खंडन करेंगे तो दो, दो से लगेगा तो बारह, फिर दो से लगेगा छः, फिर दो से लगेगा तो तीन, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट अंडर दो गुना दो गुना दो गुना तीन, ठीक है। दोस्तों जो हमारा जोड़ा लगा रहा था उसको हम रूट का बाहर लिखते हैं, तो दो को दो है तो इसलिए एक दो रूट के बाहर निकालेंगे और जो बच गया उसे गुना कर देंगे, दो तिया छः, तो इतना हम लिख सकते हैं। तो minus plus minus two root under six हम लिख सकते हैं। तो लिखेंगे अब अतः, यही हमारा के का मान आ गया, तो अब लिख देंगे अतः, अतः के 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 मान, देखिए यहाँ पे प्लस माइनस है तो एक बार प्लस में और एक बार माइनस में हम लिख सकते हैं, तो लिख देंगे root two root under six और minus two root under six. के के मान टू रूट अंडर सिक्स और minus two two root under six होने पर होने पर होने पर द्विघात समीकरण द्विघात समीकरण समीकरण के दो बराबर मूल होंगे होंगे। ठीक है, तो देखिए हमारा प्रश्न भी क्या कर रहा था, प्रश्न कर रहा था कि निम्न द्विघात समीकरण के के का ऐसा मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए उसके शून्यक, उसके दो शून्यक का मूल बराबर हो। ठीक है, तो वही हमने भी कर दिया है। यहाँ पे के का ऐसा मान निकाला है जो हमारे दो शून्यक को बराबर करता है, द्विघात समीकरण के मूल को बराबर कर देता है। ठीक है, अब आइए भाग संख्या दो की ओर चलते हैं। भाग दो है के x into x minus two plus six, तो आइए इसे भी लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे भाग दो, क्या दिया गया है, के x into x minus two और प्लस का सिक्स बराबर जीरो, यही दिया गया है। तो यहाँ पर भी हम डी बराबर जीरो रखेंगे। तो आइए पहले ए बी सी का मान लिख लेते हैं, लिखेंगे सॉल्व। ठीक है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर ए बराबर हो जाएगा के। यहाँ आप देखिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं पहले, के एक्स के एक्स को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो के एक्स को के एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो के एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे माइनस है और टू टू को के एक्स से माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस का टू के एक्स। ठीक है, टू के एक्स हो जाएगा प्लस का सिक्स बराबर जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, अब ए बराबर हम मान निकालेंगे। ठीक है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर के हो जाएगा, बी बराबर क्या हो जाएगा माइनस का टू के और सी बराबर हो जाएगा सिक्स। ठीक है, अब डी बराबर फार्मूला लगाएंगे, B square minus four A C, four A C बराबर जीरो करेंगे तभी तो हमारा दो बराबर मूल होंगे। ठीक है, अब लिखेंगे और बी का मान कितना है माइनस टू के, तो लिखेंगे माइनस टू के, इसका स्क्वायर करेंगे माइनस फोर इंटू ए का मान कितना है के है इंटू सिक्स, सी का मान सिक्स है और बराबर जीरो करेंगे यहाँ पे। और इसको देखिए दो का दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, फोर होगा, यहाँ पर देखिए माइनस में है तो प्लस का फोर हो जाएगा और के का स्क्वायर करेंगे तो के स्क्वायर हो जाएगा माइनस छः चौके चौबीस के हो जाएगा, ये ट्वेंटी फोर के बराबर चौबीस, ठीक है। अब यहाँ पे हम चार कॉमन ले सकते हैं, चार के के भी दोनों में है और चार भी दोनों में कॉमन ले सकते हैं। तो चार के कॉमन लेने पर क्या हो जाएगा, के माइनस छता के चौबीस सिक्स हो जाएगा बराबर जीरो। अब इसे हम अलग अलग लिख लेंगे और फोर के बराबर जीरो और के माइनस सिक्स बराबर जीरो, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर के बराबर हो जाएगा जीरो बटे फोर, इसका मान कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा और ये आ जाएगा के बराबर सिक्स, ठीक है। तो आइए अब हम जांच लेते हैं कि के बराबर जीरो रखे या सिक्स रखे, क्योंकि दो बराबर मूल आना चाहिए और हमारा एक जीरो आया है और एक सिक्स आया है। तो आइए चेक कर लेते हैं। इस समीकरण में हम जीरो रख देंगे, ठीक है। तो क्या है समीकरण, के एक्स स्क्वायर, के एक्स स्क्वायर सॉरी इसमें रख देंगे हम, ठीक है, प्रश्न जो है इसमें रख देंगे। तो क्या है, के इंटू एक्स की जगह क्या रखेंगे, zero into zero minus two plus का सिक्स बराबर जीरो, ठीक है। अब देखिए के को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा और जीरो को जीरो माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो ये आप क्या हो जाएगा, जीरो बराबर सिक्स हो जाएगा, बराबर सिक्स, ठीक है। तो अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, जीरो बराबर माइनस सिक्स, क्योंकि हमारा के का मान आना था और ये जीरो बराबर माइनस सिक्स आ रहा था, तो यहाँ पर सिक्स और माइनस सिक्स तो ये तो संभव नहीं है, तो लिख देंगे जो, जो संभव नहीं है, नहीं है, इसलिए के बराबर सिक्स, ठीक है, के बराबर सिक्स लेंगे तो लिख देंगे अतः, अतः के के मान सिक्स होने पर, होने पर द्विघात समीकरण, समीकरण द्विघात समीकरण के दो बराबर मूल है, मूल होंगे, होंगे, ठीक है। आई होप कि आपसे कुछ सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी प्रकार का डाउट हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।